गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? बच्चों, आज की दिनांक है पाँच ग्यारह यानी कि नवंबर 2020, हिंदी कार्यपत्रिका क्रम संख्या 101, कक्षा दो। रिमझिम का पाठ है अधिक बलवान कौन। अपना नाम और अपनी टीचर का नाम लिखेंगे। तो जानते हैं कि अधिक बलवान कौन, हवा या सूरज? नीचे दिए गए कहानी के अंश को पढ़िए और रेखांकित शब्दों को दोहराइए। सूरज ने कहा, हवा, अब तुम मेरी ताकत देखो। सूर्य तपने लगा तो आदमी ने कोट के बटन खोल दिए और कोट उतार दिया। पवन ने सूरज को प्रणाम किया और कहा, वाह, मान गई तुम्हारे बल को। बच्चों, यहाँ आपने देखा होगा कि सूरज के लिए ही यहाँ सूरज शब्द का इस्तेमाल हुआ है और यहाँ सूर्य का। इसी तरह हवा को पवन भी बोला गया है। ताकत के लिए बल का शब्द का भी प्रयोग हुआ है और आदमी के लिए व्यक्ति का भी। जैसा कि आपने ऊपर लिखी पंक्तियों में देखा कि सूरज के स्थान पर सूर्य और हवा के स्थान पर पवन शब्द का प्रयोग किया है। ऐसे ऐसे शब्द जिनके अर्थ समान होते हैं, उन्हें समान अर्थ वाले शब्द कहलाते हैं। तो बच्चों, जैसे कि सूरज को सूर्य भी बोलते हैं, इन दोनों के अर्थ सेम है, यानी कि हम इनका इस्तेमाल एक ही चीज़ के लिए कर रहे हैं, सूरज के लिए यानी कि सूर्य के लिए। इसी तरह हवा और पवन, ताकत, बल, आदमी, व्यक्ति, तो ये है समान अर्थ वाले शब्द। अब आप चित्र की सहायता से नीचे दिए गए शब्द को उनके समान अर्थ वाले शब्दों के साथ मिलाइए। तो चलिए मिलाते हैं। सबसे पहले है ठंड। ठंड को बोलते हैं सर्दी भी बोलते हैं, तो हम इसको इसके साथ मैच कर देंगे। इसी तरह बलवान, बलवान यानी कि ताकतवर, इसका समान अर्थ वाला शब्द हुआ ताकतवर। हाथी, हाथी को गज भी बोलते हैं, ग ज गज। से कौवा, उसको बोलते हैं काक। किताब, किताब को हम पुस्तक भी बोलते हैं। फूल को पुष्प भी बोलते हैं। घर को गृह और पेड़ को वृक्ष। ये हैं इनके समान अर्थ वाले शब्द। इनको अच्छे से पढ़िए बच्चों। और अभिभावकों के लिए सुझाव, बच्चों से बातचीत करते हुए उन्हें बताइए कि जैसे सूरज और हवा की अलग-अलग खूबियां हैं, वैसे ही हम सब में भी अलग-अलग खूबियां होती हैं। बच्चों से घर के प्रत्येक सदस्य की एक लम एक एक खूबी पूछें। और तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ख्याल रखना है। और जब भी बाहर जाएं, घर आने के बाद अप, अपने हाथों को साबुन और पानी से अच्छी तरह धोना है और मास्क पहन के ही बाहर जाना है। धन्यवाद बच्चों, टेक केयर।